आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह है एमएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। सड़क सुरक्षा की ट्रेनिंग न लेने वाले इंजीनियरों का नहीं होगा प्रमोशन, नितिन गडकरी। तमाम प्रयासों के बावजूद मार्ग दुर्घटनाओं में कमी न हो पाने की वजह से चिंतित केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि रोड इंजीनियरिंग में खामियों की अनदेखी नहीं की जानी सक नहीं की जा सकती। इसमें एक एक गलती सैकड़ों लोगों की जान ले लेती है। इसके लिए सिविल इंजीनियरों को अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए। सड़क सुरक्षा जागरूकता कार्यक्रम में बोले गडकरी। गडकरी ने बुधवार को सड़क सुरक्षा जागरूकता से जुड़े कार्यक्रम में कहा कि अगर सड़क सुरक्षा के लिए रोड इंजीनियरिंग को सुधारना है तो सबसे पहले इसमें काम करने वाले इंजीनियरों के लिए एक डिप्लोमा तय किया जाना चाहिए। सड़क सुरक्षा या डिप्लोमा के बिना किसी इंजीनियर का प्रमोशन नहीं किया जाएगा। रोड सेफ्टी के सामान्य कामों के लिए 10 लाख खर्च करने की दी छूट। गडकरी ने कहा कि मैंने अफसरों को बोला है कि भले ही प्रशिक्षण 8 दिनों का हो, लेकिन यह अनिवार्य होना चाहिए कि रोड इंजीनियरिंग में हुई गलतियों के लिए सबसे अधिक जिम्मेदारी इन्हीं की है। गडकरी ने यह जानकारी भी दी कि पहली बार एनएचआई से भी सभी परियोजना निर्देशकों को रोड सेफ्टी के सामान्य कामों के लिए 10 लाख रुपए खर्च करने की छूट दी है। दुर्घटनाओं के कारणों की तरह में जाने की जरूरत। उन्होंने कहा कि इसके तहत कई काम हो सकते हैं, जैसे कि स्थान पर कोई खामी दूर करना, साइन बोर्ड लगाना या फिर मार्किंग। इस पैसे से परियोजना निर्देशक मार्ग दुर्घटना वाली जगह को सुधार रख सुधार सकते हैं। गडकरी ने मार्ग दुर्घटनाओं के कारणों की तह में जाने की जरूरत पर जोर देते हुए कहा कि हर मामले में ड्राइवर को दोष ठहरा देना किसी निर्बल की बलि देने के समान है। असली खामी कुछ और थी जैसे ठीक करने की जरूरत है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। 103 दिन बाद पति मनीष सिसोदिया से मिली सीमा, अपने खत में लिखी दिल की बात। दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया की 103 दिन अपनी पत्नी सीमा सिसोदिया से मुलाकात हुई। मुलाकात के बाद सिसोदिया सिसोदिया ने एक भावुक पत्र लिखा है। बता दें कि आज दिल्ली की दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल भी एक कार्यक्रम के दौरान मनीष सिसोदिया को याद करके भावुक हो गए थे। पत्नी सीमा सिसोदिया ने खत में लिखा, पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने एक पत्र लिखा है। आज 103 दिन बाद मनीष से मुलाकात हुई सात घंटे के लिए। वह भी इस तरह की पुलिस बेडरूम के दरवाजे पर बैठी आपको लगातार देख रही है और आपकी हर बात सुन रही थी। शायद इसलिए कहते हैं कि राजनीति गंदी है। जब ये लोग पार्टी बना रहे थे तो उस वक्त बहुत से शुभ चिंतकों से सुनने को मिला था कि पत्रकारिता और आंदोलन तक तो ठीक है, पर राजनीति के चक्कर में मत पड़ो। यहाँ पहले से बैठे लोग काम करने नहीं देंगे और फैमिली को परेशान करेंगे। लेकिन मनीष की जिद थी, अरविंद जी और अन्य लोगों के साथ पार्टी बनाई और काम करके भी दिखाया। इन लोगों की राजनीति ने बड़े-बड़े लोगों को शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली और पानी की बात करने पर मजबूर कर दिया। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। देश की राजनीति को बाहर ले जाना राहुल गांधी पर एस जयशंकर का हमला। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने गुरुवार को कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर जमकर निशाना साधा। एस जयशंकर ने कहा, उनकी आदत है कि जब वो बाहर जाते हैं तो वे देश की आलोचना करते हैं, हमारी राजनीति के बारे में टिप्पणी करते हैं। एस जयशंकर ने कहा कि दुनिया देख रही है कि इस देश में चुनाव होते हैं और चुनाव में कभी एक पार्टी जीतती है, कभी दूसरी पार्टी। अगर देश में लोकतंत्र नहीं हो तो ऐसा परिवर्तन तो नहीं आना चाहिए। हमें पता है कि 2024 के चुनाव का नतीजा तो वही होगा। दुनिया भारत को विकास के भागीदार के रूप में देखती है। पीएम नरेंद्र मोदी के विदेश नीति के 9 साल पूरे होने पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने यह बात कही। जयशंकर ने कहा कि हम बाहर जाते हैं और बाहर की ओर से लोगों से मिलते हैं। हम समाज के विभिन्न क्षेत्र के लोगों से मिलते हैं। दुनिया विशेष रूप से ग्लोबल साउथ भारत को एक विकास के भागीदार के रूप में देखता है। आज लोग भारत को सुनना चाहते हैं और उन्हें लगता है कि भारत के साथ काम करने से उनका प्रभाव भी तेज होगा। आज हम जो प्रभाव डाल रहे हैं उससे हमारी परंपरा उत्सव मनाया जा रहा है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर MNS NEWS TV download करें। इंस्टा, लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M S news T dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला है दर्शकों को ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWSTV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।